इस वीडियो में बात करने ओलाओं कि आप कीस तरीके से मोवायल के जरिया आप इजी ली टीवी को जी फाइब से लॉग इन कर सकते हैं, बहुत लोग को पता नहीं होता है लॉगइन कैसे करते हैं, तो आप जी फाइब डाउनलूड कर लीजेगा, डाउनलूड करना नहीं आ आपको यहां पर login पर register पर क्लिक करना होगा जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहां पोल रहा है QR code इंटर करने के लिए तो हमें क्या करना होगा अपने mobile में एक G5 एप जो है login हो रखा होगा तो आपको इसको खोल लेना है तो मैं फटा-फट से खोल लेता हूं और यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे आपको प्लांस वगएरा देखने को मिल जाता है तो फ्रेंज जी फाइब कोलने के बाद आपको इस तरीके का options आएगा तो यहां पर थिरी लाइन दिखेगा आपको इस पर किलिक करना है एक option दिखेगा have a prepared code तो इस पर किलिक करना है और यहां पर वह वाला code डालना है जो आपको इस phone मतलब इस टीवी में code है तो मैं code फटा-फट डाल लेता हूं सबसे पहले लिखा हुआ है बड़ा वाला D 6,1,2 उसके बाद E है तो आपको यह डालने के बाद आपको यहां से back करेंगा तो आपको apply का options देखने को मिल जाएगा तो चलिए मैं फटाक से apply पे किलिक कर देता हूं या फिर qr code के मदद से भी आप कर सकते हैं तो friends यहां पे आप जैसे ही आएंगे तो आपको यहां पे यह वाला options दिख रहा है 3 line more लिखा हुआ है तो इस पर किलिक करना है किलिक करता ही आपको setting में जाना है सेटिंग में जाता ही आपको इस तरीके का options दिखेगा नीचे में एक्टिवेट device का options दिखेगा तो आपको इस पर किलिक करना है और यहां पे आपको वो code का options आजा तो यहां पर अब हमें वो code डालना होगा प्ताक से डाल देता हूं पहले वहां का कोड दिखा इसको ताकि पता चले कि यहां वही कोड आला उपर दिखाना इसे करें यहां तो देख कहा रहा है तो फ्रेंस यहां पे आप देख सकते यह वाला कोड है और यही कोड आपको यहां पे इंपूट करना होगा यहां भी दिखा देता हूं आप देख स कोड डाल दियें तो फ्रेंज आपको उसके बाद कंटिन्यून पर किलिक कर देना है आपका लोग इन हो जाएगा तो इसी परकार से आप लोग इन कर सकते हैं आप देख सकते हैं मेरे यहां पर लोग इन हो चुका है देख सकते हैं यहां पर login दिखा रहा है यह इस साइड में आप देख सकते हैं यहां पर login दिखा रहा है तो मतलब आपको यहां पर login पर क्लिक करना है पहले यहां पर अब यहां पर हमें कोड डालना है अब यहां पर हमें कोड डालना है अब यहां पर हमें कोड डालना है आपको यहां पर डालना है तो जैसे कि आप देख सकते हों पर डी फॉर लास्ट में चार्सो च्यालिस है तो यहां भी है चार्सो च्यालिस एक्टिवेट पर किलिक करना है सक्सेसफूल यहां पर एक्टिवेट हो जाएगा मैं आपको दिखा देता हूं एक्टिवेट पर किलिक किया है तो यहां पर सक्सेसफूल एक्टिवेट लिखा हुआ गया है अब हमें क 자 wounds करना होगा इस यह नीचे लेकर आना होगा कांटीश करके किलिक करना होगा तो एक बार फोकस करके दिखा देता हूं ये खंटीश का option section 자 होता है तो अउन्हें क्लिक करना होगा तचलिया मिलताने कि पीडियो में तब तकली नमस्कार